हाँ तो फ्रेंड्स देखिए जेपीएससी का पूरा का पूरा सिलेबस आज मैं बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिएगा, पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक, एकदम आसान से बताऊँगा। देखिए झारखंड जो jpsc 2021 में निकली है, ठीक ना, इसमें सिलेबस थोड़ा चेंज हुआ है और सारा कुछ इसी के अंडरग्राउंड बता जाऊँगा। देखिए सबसे पहले बता दूँ कि आपको दो एग्जाम होंगे। कौन कौन एग्जाम? पहला होगा प्रीलिम्स, ठीक, जिसे प्राथमिक एग्जाम आप बोल सकते हैं, और दूसरा होगा मेंस, जिसे मुख्य एग्जाम बोला जाता है, ठीक ना। मेंस में दो चीज़ें शामिल हैं, क्या क्या? एक रिटन एग्जाम, जो प्रीलिम्स होगा वह ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि आपके एक प्रश्न होंगे और चार आपके उत्तर होंगे, जिसमें से एक सही को चुनना होगा, ठीक, ये हो गया। और मेंस में क्या होगा, दो नंबर देखिए बी नंबर में मेंस में क्या बताया जा रहा है कि इसमें आपको लिखित देना होगा, जिस प्रकार आप टेंथ का ट्वेल्थ का एग्जाम देते हैं ना, जी हाँ, उसी प्रकार आपको लिखना होगा। और बाद में जब आप लिखित भी पास कर जाएंगे तब आपका एक इंटरव्यू होगा, ठीक, जिसे साक्षात्कार हिंदी में बोला जाता है। अब आइए देखते हैं क्या क्या पूछा जाएगा। प्रीलिम्स, ठीक ना, सबसे पहले हम बात कर लें प्रीलिम्स की, यानी कि प्रारंभिक परीक्षा की। तो प्रारंभिक परीक्षा में आपको कितने पेपर होंगे? दो पेपर होंगे, दो पेपर देना होगा, ठीक। तो दो पेपर में आपका एक पेपर का मार्क्स होगा 200 मार्क्स। देखिए the exam shall be comprised of two compulsory paper, दो कंपलसरी पेपर होंगे और पेपर्स ऑफ 200 मार्क्स, प्रत्येक पेपर दो दो सौ नंबर के होंगे। कितने नंबर के? 200 नंबर के। कितने पेपर? दो पेपर, ठीक। देखिए सभी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होंगे और एक पेपर के लिए टाइम मिलेगा आपको कितने घंटे? दो घंटे। Each paper will be of two hour, ठीक ना। दो घंटे आपको प्रत्येक पेपर के टाइम मिलेंगे, यानी कि दो दो चार घंटा। अब देखते हैं क्या क्या बोल रहा है। पेपर आपके दो भाषाओं में होगा। कितने भाषाओं में होगा? दो भाषाओं में, हिंदी और इंग्लिश, ठीक। और मुझे नहीं लगता कि भारत का कोई भी व्यक्ति हिंदी नहीं जानता होगा, सबको आता होगा हिंदी, ठीक, झारखंड का स्पेशली। देखिए यहाँ पे ती-, तीसरा नंबर में क्या बताया जा रहा है, selection list for mains examination. हाँ, अब इन्होंने मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दे रहा हूँ, पहले तो मैं इसको एक बार रीड कर चुका हूँ, तो बता दूँ कि जो पहले एग्जाम लिया जाएगा और पेपर वन और पेपर टू दोनों देने के बाद दो दो सौ मार्क्स का होगा, ठीक। दोनों देने के बाद जो पेपर में पास होंगे, यानी कि केवल पासिंग मार्क्स होगा, केवल पासिंग मार्क्स इन्होंने फिक्स किया है। पासिंग मार्क्स जितना वैकेंसी है उसका सत्रह गुना, कितना गुना? सत्रह गुना। देखिए जितना वैकेंसी है उनका सत्रह गुना आपको यहाँ पे सिलेक्ट किया जाता है, पंद्रह से सत्रह गुना के बीच, ठीक, उतने कैंडिडेट, सॉरी फिफ्टीन गुना, पंद्रह गुना यहाँ पे भर्ती लिया जाएगा। जितनी वैकेंसी यानी कि दो सौ पचहत्तर या शायद कुछ है, तो उसका पंद्रह गुना कर दीजिए, उतने विद्यार्थियों को मुख्य एग्जाम देना पड़ेगा, यानी कि मेंस, ठीक। अब मेंस का हम बात कर लेते हैं। देखिए अभी सारा कुछ डिटेल में बात करेंगे। The main examination will be consist of written, हाँ मेन क्या होगा आपका, मुख्य परीक्षा होगा आपका लिखित, ठीक, जो पेन से लिखते हैं ना कॉपी दे के, हाँ बस वही लिखना होगा, कंप्यूटर में नहीं, कॉपी में लिखना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ज़रूरी चीज़ें बता देता हूँ। हाँ पेपर आपका कितने पेपर होंगे, कुल छः पेपर होंगे। मेन में, मेन एग्जाम में कुल कितने पेपर होंगे, छः पेपर, ठीक। तो छः पेपर में पहला पेपर जो होगा वो क्या होगा, पहला पेपर होगा आपका केवल पासिंग मार्क्स। तो आइए हम इसको डिटेल में आपको समझाते हैं, ठीक। कुल छः पेपर होंगे, पासिंग मार्क्स लाना होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा, और इंटरव्यू कितने मार्क्स का होगा, एक सौ मार्क्स का, ठीक। इंटरव्यू टेस्ट वुड बी हंड्रेड। अब देखिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि आपको जब पास कर लेंगे प्राथमिक एग्जाम प्रीलिम्स, तो आपको मिनिमम कितना परसेंट मार्क्स लाना होगा किस किस कैटेगरी को मेंस एग्जाम में, मिनिमम, ठीक ना, इतना कम से कम चाहिए ही आपको मेंस में बैठने के लिए। मेंस में बैठने के लिए आपको कितना परसेंट होना चाहिए मेंस में, बत्तीस परसेंट एस टी और एस सी उम्मीदवारों को, एस टी और एस सी उम्मीदवारों को बत्तीस परसेंट। उसके बाद जो O B C B C one में आते हैं उनको चौंतीस परसेंट और बी सी टू में जो आते हैं वो आते हैं छत्तीस परसेंट, ठीक ना, बैकवर्ड क्लासेस जो दो में आते हैं। उसके बाद जो ई डब्ल्यू एस हैं यानी कि इकोनॉमिकली वीक्स कहा जाता है जिन्हें, उन्हें चाहिए आपको फोर्टी परसेंट और जो पी टी ग्रुप हैं उनको थर्टी परसेंट, ठीक। और सभी महिलाओं के लिए बत्तीस परसेंट, जितने भी महिला कैंडिडेट हैं चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, सबको बत्तीस परसेंट। ये चीज़ें हो गई। अब हम डायरेक्टली मेन चीज़ बात करते हैं, सर्विस एलोकेट तो आपको जब जॉब लगेगी तभी ये बात आएगी। उसके बाद हम डायरेक्ट मेन चीज़ को आपको बताते हैं। चलिए ये देखिए, ये ऑफिशियल मैं नोटि-, नोटिस आपको स्टडी करके बता रहा हूँ, ठीक ना। इसे मैंने एक बार अच्छे से रीड किया है, टाइम दिया है इसके साथ, तभी मैं आपको क्लियरली बता पा रहा हूँ। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे सारा कुछ डिटेल में बताऊँगा, ठीक। तो देखिए सिलेबस, हाँ ये आगे सिलेबस यानी कि पाठ्यक्रम। देखिए पूरा का पूरा एग्जाम होगा आपका दो पेपर में। सबसे पहले prelims, paper one general study का होगा, पेपर टू भी जनरल स्टडी या डी यानी कि सामान्य अध्ययन से होगा, जिसे हम सामान्य तौर पर बोले तो आप बोल सकते हैं कि यह सामान्य ज्ञान का पेपर है, ठीक ना, जीके का पेपर। दो पेपर होगा, पेपर वन और पेपर टू, दोनों जीके का होगा यानी कि जनरल स्टडी सामान्य अध्ययन का पेपर, और दोनों पेपर दो दो सौ मार्क्स के होंगे यानी कि चार सौ मार्क्स, ठीक। समय कितना मिलेगा, दो घंटा, दोनों पेपर के लिए दो दो घंटा करके चार घंटा, ठीक मिलेगा समय। आपको केवल पासिंग मार्क्स लाना है। पासिंग मार्क्स मतलब लगभग रख लीजिए कि एक सौ पेपर में अंठानवे निन्यानवे के आसपास आना चाहिए, तभी आपका मेंस दे पाएंगे, ठीक। ये चीज़ हो गई दोनों पेपर, दो घंटे टाइम मिलेंगे। अब देखिए क्या क्या पूछा जाएगा वो सुन लीजिए। जनरल स्टडी पेपर वन में, जनरल स्टडी का जो पेपर वन देंगे, पहला पेपर प्रीलिम्स का, उसमें आपको दो घंटे टाइम मिलेंगे, टोटल मार्क्स दो सौ होंगे। इधर देखिए, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या क्या पूछा जाएगा, यहाँ पे नोट किया है, विल बी कंसर्न एक सौ ऑब्जेक्टिव, एक सौ क्वेश्चन होंगे। कितने क्वेश्चन होंगे, एक सौ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ठीक।
पेपर वन में कितने क्वेश्चन होंगे? एक सौ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का? दो मार्क्स टाइप सब्जेक्ट, ठीक, दो सौ मार्क्स का होगा। अब देखिए कहाँ कहाँ से क्या पूछा जा रहा है। हिस्ट्री सबसे पहला पूछा जाएगा भारतीय इतिहास यानी कि इंडियन हिस्ट्री, ठीक। इसमें से कौन कौन इतिहास सुन लीजिए। इंडियन हिस्ट्री पहला में के कितने क्वेश्चन रहेंगे? इंडियन भारतीय इतिहास के पंद्रह क्वेश्चन। कहाँ कहाँ से? इंडियन एंशियंट हिस्ट्री यानी कि प्राचीन इतिहास से पाँच क्वेश्चन रहेंगे, मध्य इतिहास से पाँच क्वेश्चन रहेंगे और आधुनिक इतिहास से पाँच क्वेश्चन। ये हो गया इंडियन हिस्ट्री। इससे पंद्रह क्वेश्चन यानी कि तीस नंबर इससे आ गया, ठीक। इससे आ गया तीस नंबर, जिसे हिस्ट्री में पकड़ होगी वो ला ही लेगा, तीस में तो बारह ला ही लेगा, ठीक ना। अब देखिए ज्योग्राफी, ज्योग्राफी की हम बात कर लेते हैं तो ज्योग्राफी में क्या क्या पूछा जाएगा? ये भी ज्योग्राफी से दस क्वेश्चन यानी कि बीस मार्क्स आपके। ज्योग्राफी से दस क्वेश्चन यानी कि बीस नंबर, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का है। कहाँ कहाँ से पूछा जाएगा? तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको जनरल ज्योग्राफी सामान्य भूगोल से, ठीक। उसके बाद फिजिक्स ज्योग्राफी जो कायांतरित चट्टाने, आग्नेय चट्टाने बोला जाता है ना, उनसे पूछा जाएगा तीन मार्क्स, सॉरी तीन क्वेश्चन यानी कि छः मार्क्स। उसके बाद जो इकोनॉमिकल ज्योग्राफी होता है जिसमें कि आपको जनसंख्या घनत्व पढ़ते हैं, ठीक ना, कहाँ की कितनी आबादी है ये सब पढ़ते हैं, तो उसमें पूछा जाएगा आपको कितने मार्क्स का, दो क्वेश्चन यानी कि चार मार्क्स का, ठीक। उसके बाद सोशल एंड जो ये आप पढ़ेंगे जन जनसंख्या से ही संबंधित है ये, तो इसमें आपको पूछा जाएगा जो सामाजिक भूगोल है उसमें दो क्वेश्चन और रहेंगे, टोटल हो गए दस क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं सी में, ठीक। तो आइए सी में बात करते हैं। तो सी में क्या है, इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, यानी कि आपका जो है ये पॉलिटी का पेपर है, राजनीतिक विज्ञान का पेपर, ठीक, राजनीतिक विज्ञान का पेपर है और सरकार का। इसमें दस क्वेश्चन होंगे। कितने क्वेश्चन होंगे? दस क्वेश्चन। अब दस क्वेश्चन यानी कि बीस मार्क्स, कहाँ कहाँ से कितने क्वेश्चन होंगे देख लीजिए। Constitution of India, constitution of India यानी कि भारतीय का जो संविधान है इससे चार क्वेश्चन रहेंगे। भारत के संविधान से कहीं भी दे सकते हैं, ठीक ना, किसी भी अनुच्छेद से, किसी भी प्रस्तावना से, ठीक ना, प्रस्तावना भारत का। अब देखिए public administration and good service यानी कि लोक प्रशासन से चार क्वेश्चन रहेंगे आपके। लोक प्रशासन से चार क्वेश्चन कि प्रशासन में आ, समझ रहे होंगे आप, jpsc देने जा रहे हैं, कोई बच्चों का खेल तो है ही नहीं गुड्डा गुड्डी का, ठीक ना। तीसरा नंबर में क्या होगा, तीसरा नंबर में इन्होंने बताया है कि म्यूनिसिपल, म्यूनिसिपल वालों से आपके जो हम बोल सकते हैं कि एक प्रकार का जो सरकार होता है ना, जिला प्रशासन, उसी प्रकार का म्यूनिसिपल वगैरह से आएंगे आपके दो क्वेश्चन। तो टोटल हो गए दस क्वेश्चन पॉलिटी से। अब इकोनॉमिक्स जो है अर्थशास्त्र, इकोनॉमिक एंड स्टैटिस्टिक्स डेवलपमेंट यानी कि जो सांख्यिकी है, ठीक ना, अर्थशास्त्र और सांख्यिकी से आपके दस क्वेश्चन होंगे दोनों मिला के। सांख्यिकी विकास, देखिए यहाँ पे क्या है, चार क्वेश्चन आपको बेसिक पूछा जाएगा, बेसिक इंडियन इकोनॉमिक्स से, ठीक ना, basic features of Indian economics यानी कि सामान्य, जिसे बोल सकते हैं सामान्य अर्थशास्त्र से चार क्वेश्चन। उसके बाद जो डेवलपल इकोनॉमी रहेगा उससे चार क्वेश्चन आएंगे। इकोनॉमिक रेफरेंस जो रहेगा, रिफॉर्म, सॉरी इकोनॉमिक रिफॉर्म, इससे आपके दो क्वेश्चन रहेंगे। तो इकोनॉमिक्स तो अच्छी खासी पकड़ होगी, वो तो छः मार्क्स आठ मार्क्स ला ही लेंगे, ठीक ना। सभी में तो इजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। उसके बाद साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी, इसका हिंदी होगा विज्ञान एंड प्रौद्योगिकी, ठीक ना। विज्ञान और प्रौद्योगिकी से पंद्रह क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। विज्ञान प्रौद्योगिकी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, मेरा ही नहीं लगभग सभी का इंटरेस्टिंग है, ठीक ना। तो जनरल जो साइंस है उससे छः क्वेश्चन रहेंगे, साइंस से छः क्वेश्चन रहेंगे, पूरा साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों मिला के छः क्वेश्चन, ठीक। जनरल साइंस इसमें ज़्यादातर मैक्सिमम फिजिक्स का ही हो सकता है क्वेश्चन। उसके बाद एग्रीकल्चर यानी कि कृषि विज्ञान जो होता है और टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट से छः क्वेश्चन रहेंगे आपके। उसके बाद तीन नंबर में देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी यानी कि जो दूरसंचार विभाग है इससे आपके तीन क्वेश्चन रहेंगे। टोटल हो जाते हैं पंद्रह क्वेश्चन यानी कि तीस मार्क्स, ठीक। टोटल आपके कितने क्वेश्चन हो जाएंगे, एक सौ क्वेश्चन। एक सौ क्वेश्चन में कितने मार्क्स का रहेगा, दो सौ मार्क्स का, और घंटे रहेंगे दो घंटे टाइम, ठीक। अब देखिए झारखंड यहाँ पे बताया जा रहा है एफ नंबर में, Jharkhand special question general awareness its history. हाँ, अब देखिए झारखंड वाला एफ भाग में क्या पूछा जाएगा, खंड ग्रुप एफ में दस क्वेश्चन रहेंगे किससे, झारखंड से रिलेटेड, ठीक ना। स्पेशल झारखंड का रहेगा, जनरल अवेयरनेस झारखंड का रहेगा, हिस्ट्री रहेगा, सोशल कल्चर झारखंड के बारे में, और हेरिटेज यानी कि जितने विरासत हैं स्थान है सभी को अच्छा सा पढ़ लेना है। दस नंबर झारखंड से रहेगा। National and international current event जो है करंट अफेयर से पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय से संबंधित, ठीक। एच नंबर में आपको क्या पूछा जाएगा, ग्रुप एच में देखिए यहाँ पे जनरल क्वेश्चन रहेगा जो मिसलेनियस यानी कि विविध से रहेगा, सब कुछ मिला जुला के पंद्रह क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें क्या क्या रहेगा, ह्यूमन राइट्स मानवाधिकार, ठीक, इन्वायरमेंटल स्टडी, यह भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें सारा का सारा पंद्रह क्वेश्चन कहाँ से कितना पूछा जाएगा ये नहीं बताया इन्होंने, लेकिन इन सभी से रहेगा। स्पोर्ट्स से रहेगा आपका, ठीक ना। उसके बाद ये सभी से रहेगा, अवार्ड रहेगा और पोएट्री वगैरह भी रह सकता है, बुक वगैरह भी रह सकता है, ठीक ना। डिसास्टर मैनेजमेंट आपदा प्रबंधक से रहेगा। इन सभी से कितने क्वेश्चन रहेंगे, पंद्रह क्वेश्चन। टोटल आपके हो जाते हैं एक सौ क्वेश्चन, एक सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स, ठीक, और दो घंटे टाइम। अब पेपर टू देखिए, पेपर टू एकदम आराम से पढ़ेंगे। यहाँ पे आप अच्छे से स्टेट कैपिटल और उसके मंत्री को भी याद कर लीजिएगा, ठीक ना। अब देखिए general study paper two, general study paper जब दो देंगे आप तो यह फुल मार्क्स का कितना होगा, फुल मार्क्स होगा दो सौ और घंटे मिलेंगे आपको दो घंटे के समय, ठीक। इस पत्र में एक सौ बहुवैकल्पिक जो प्रश्न रहेंगे, यह भी ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन होगा, सिर्फ आपको टिक लगाना होगा चार में से एक। कहाँ कहाँ से कितने क्वेश्चन आएंगे ये देखिए, प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, कितना अंक का, दो अंक, एक सौ क्वेश्चन, ठीक ना। झारखंड का इतिहास से कितने क्वेश्चन रहेंगे, सोलह क्वेश्चन, वाह इसी में तो मजा आता है। झारखंड का इतिहास से कितने क्वेश्चन रहेंगे, सोलह क्वेश्चन, ठीक, सॉरी आठ क्वेश्चन रहेंगे, सोलह मार्क्स का रहेगा।
मुंडा शासन व्यवस्था से एक क्वेश्चन इन्होंने ये भी बताया है। नागवंशी शासन व्यवस्था से एक क्वेश्चन, पहाड़ा पंचायत शासन व्यवस्था से एक क्वेश्चन, उसके बाद मांझी परगना शासन व्यवस्था से एक क्वेश्चन, मुंडा मानकी शासन व्यवस्था से एक क्वेश्चन, डोकोलो सोहर शासन व्यवस्था से, ठीक ना, डोकोलो सोहर शासन व्यवस्था से एक क्वेश्चन और जातीय पंचायत शासन व्यवस्था से दो क्वेश्चन रहेंगे, ठीक। आपको एकदम सिर्फ वही पॉइंट सब पढ़ना है, अच्छा से पढ़िएगा ना तो जेपीएससी क्या यूपीएससी भी निकाल दीजिएगा, ठीक ना। देखिए, और अक्सर यूपीएससी का ही कैंडिडेट तो जेपीएससी की तैयारी कर रहे होंगे जहाँ तक मुझे लगता है, आप कमेंट में बता दीजिएगा थोड़ा सा, ठीक ना। देखिए, झारखंड आंदोलन से रहेंगे आपके सात क्वेश्चन यानी कि चौदह मार्क्स के, ठीक ना। झारखंड के सदन से एक क्वेश्चन, सदन मतलब आप सम, सदान समझ ही गए होंगे, सदान क्षेत्र ही होता है आदिवासी, ठीक ना। उसके बाद झारखंड के आदिवासी से एक क्वेश्चन रहेंगे, झारखंड के स्वतंत्रता सेनानी से एक क्वेश्चन रहेगा, बिरसा मुंडा, सिद्धू कान्हू वगैरह से, ठीक ना। झारखंड के विभूति से दो क्वेश्चन रहेंगे, झारखंड आंदोलन एवं राज्य गठन से दो क्वेश्चन रहेंगे, ठीक। झारखंड की स्थापना कब हुई थी, वही सब क्वेश्चन। झारखंड के विशिष्ट पहचान, सुन लीजिए, पेपर टू केवल झारखंड का ही है, ठीक ना। पेपर टू जो है केवल झारखंड का ही इतिहास आपको जानना है भाई। पेपर वन में आप Indian history, polity, geography, economics वगैरह पढ़ें और पेपर टू केवल झारखंड का ही है, ठीक ना। एक सौ क्वेश्चन केवल झारखंड से ही रहेंगे। सुनिए, सी में क्या पूछा जाएगा, झारखंड की सामाजिक स्थिति, सामाजिक स्थिति से एक क्वेश्चन, झारखंड की सांस्कृतिक स्थिति से एक क्वेश्चन, झारखंड की राजनीतिक स्थिति से एक क्वेश्चन, झारखंड की आर्थिक स्थिति से एक क्वेश्चन, झारखंड की धार्मिक स्थिति से एक क्वेश्चन, कुल मिला के पांच क्वेश्चन दस मार्क्स, ठीक ना। ग्रुप सी में। ग्रुप डी में क्या पूछा जाएगा, पेपर टू का सभी बात हो रहा है अभी, ठीक ना। झारखंड का लोक साहित्य नृत्य, झारखंड का लोक साहित्य नृत्य से एक क्वेश्चन, साहित्य नृत्य वाद्य यंत्र दार्शनिक स्थल एवं आदिवासी संस्कृति, लोक साहित्य से एक क्वेश्चन रहेगा, पारंपरिक कला एवं लोक नृत्य से एक क्वेश्चन, लोक संगीत वाद्य यंत्र से एक क्वेश्चन, दार्शनिक जो स्थल है, पुरातात्विक ऐतिहासिक स्थल, ठीक ना, आदिवासी जाति आपको मालूम ही होगा, ठीक ना, इन सभी से एक क्वेश्चन। जैसे किसी मंदिर के बारे में पूछ दिया, रजरप्पा मंदिर हो सकता है, आपका पारसनाथ हो सकता है, ठीक ना, इन सभी से पूछा जा सकता है। अब देखिए, झारखंड साहित्य और साहित्यकार, झारखंड साहित्य और साहित्यकार से कितने क्वेश्चन रहेंगे, पांच क्वेश्चन यानी कि दस मार्क्स पूरा का पूरा। झारखंड के प्रमुख शिक्षण संस्थान से रहेंगे छह क्वेश्चन, झारखंड में कितने यूनिवर्सिटी है, कब की किसकी स्थापना हुई, सब नहीं, इन सब चीज़ों से, ठीक। ये किससे कितने क्वेश्चन रहेंगे, तीन क्वेश्चन यानी कि छः मार्क्स। झारखंड के खेल कूद से पांच क्वेश्चन रहेंगे, बाप रे, पांच क्वेश्चन यानी कि दस मार्क्स, काफ़ी अच्छा है। देखिए, हमें नहीं लगता कि जो भी स्टूडेंट पढ़ता होगा वो नहीं निकाल पाएगा, जो भी थोड़ा सा भी मेहनत करता हो ना तो मैं आराम से बोल सकता हूँ कि वह निकाल लेगा जेपीएससी, ठीक ना। झारखंड के भूमि संबंधित कानून एवं अधिनियम बारह इंटू टू यानी कि बारह क्वेश्चन रहेंगे।
कहाँ से कितना देखिए, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम सी एन टी पाँच क्वेश्चन, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम एस पी टी से आपके पाँच क्वेश्चन रहेंगे, अन्य राज्य परक अधिनियम से दो क्वेश्चन रहेंगे, कुल बारह क्वेश्चन यानी कि चौबीस मार्क्स। छोटा नागपुर का पठार के बारे में भी आप जान लीजिएगा अच्छा से थोड़ा सा कि कितने भागों में बटाया है, रांची का पठार, इन सब के पठारों के बारे में अच्छा से पढ़ लीजिएगा। उन्नीस सौ सैंतालीस राज्य में आर्थिक विकास का इतिहास, झारखंड का भूगोल, जंगल जंगल, नदी, पहाड़, पर्वत, खान, खनिज, यानी कि झारखंड का ज्योग्राफी की बात कर रहा है, ठीक ना, झारखंड का भूगोल से दस क्वेश्चन, ठीक, इन सभी से केवल स्पेशल जंगल, ठीक ना, झारखंड में किस प्रकार का जंगल पाया जाता है, स्वर्णरेखा नदी, दामोदर नदी, सभी के बारे में, ठीक, उत्तरी कोयल, दक्षिणी कोयल, सभी अच्छा से एकदम क्लियर करना है। झारखंड की औद्योगिक नीति, बोकारो स्टील सिटी, जमशेदपुर, टाटा, इन सभी के बारे में पढ़ना है। इससे कितने क्वेश्चन रहेंगे, छः क्वेश्चन, छः दूना बारह अंक, और पहाड़ पर्वत से दस दस क्वेश्चन यानी कि बारह अंक। के नंबर में देखिए, झारखंड के प्रमुख उद्योग का नाम तथा औद्योगिक विकास, इससे पाँच क्वेश्चन यानी कि दस मार्क्स। झारखंड की प्रमुख परियोजनाओं से संबंधित, ठीक ना, सिकिदरी परियोजना, इन सभी परियोजनाओं, जल विद्युत परियोजना जितनी भी है सभी से पाँच क्वेश्चन रहेंगे। झारखंड के जंगल प्रबंधन में वन्य जीव जंतु संरक्षण, बेतला हो गया, ठीक ना, नेहरू हो गया, इन सभी से आपके कितने रहेंगे, पाँच क्वेश्चन। झारखंड राज्य के पर्यावरण संबंधित तथ्य हो गए, इनसे कितने क्वेश्चन रहेंगे आपके, सात क्वेश्चन। अपशमन एवं अनुकूलन संबंधी क्वेश्चन, ठीक। उसके बाद झारखंड आपदा प्रबंधन से रहेंगे पाँच क्वेश्चन। झारखंड से संबंधित विविध तथ्यों में यानी कि सब मिला जुला कर रहेंगे सात क्वेश्चन यानी कि चौदह मार्क्स। इतना इजी, मजा आ गया, सच में बता रहा हूँ, यूपीएससी के मुकाबले यह काफ़ी इजी है। जो स्टूडेंट दिल खोल के तैयारी करेंगे ना, मेहनत से, हृदय से बोल रहा हूँ, उसका निकल जाएगा। अब देखिए मेंस एग्जामिनेशन, ये बात आती है यहाँ पे, वो तो केवल हो गया पासिंग, ठीक ना, वो केवल पास करना है, तब आपको मेंस में एंटर मिलेगा। अब आप मेंस यानी कि मुख्य परीक्षा जब देने जाएंगे तब वहाँ पे क्या क्या पूछा जाएगा सुन लीजिए। मेंस का पेपर तीन घंटे का होगा, एक पेपर तीन घंटा, जिस प्रकार आप बोर्ड में तीन घंटे का देते थे ना, ट्वेल्थ में तीन घंटे का, ठीक ना, ग्रेजुएशन में तीन घंटे का, उसी प्रकार यह भी तीन घंटे का होगा। देखिए पहला पेपर, पेपर वन केवल पासिंग मार्क्स है, पेपर वन जब देंगे आप पहला पेपर वो केवल पासिंग मार्क्स होगा, और उसमें क्या पूछा जाएगा, जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश, ठीक है, जनरल हिंदी और general English, general Hindi and general English each of fifty marks having पचास मार्क्स का होगा, ठीक ना, पचास पचास मार्क्स के दोनों एक सौ मार्क्स, हिंदी भी और इंग्लिश भी दोनों में पास करना होगा। एक सौ मार्क्स, केवल यहाँ पे आपको थर्टी नंबर लाने हैं, कितने, थर्टी नंबर, केवल थर्टी, एक सौ में से केवल तीस लाएंगे पास हो जाएंगे, ठीक है ना। और पेपर टू सुनिए, हाँ देखिए यह केवल पासिंग मार्क्स का होगा, ठीक। अब देखिए पेपर टू में यहाँ पे क्या बात कर रहा है, इंटरव्यू के लिए भी आप तैयारी करते जाइएगा, लोगों से बातचीत कीजिएगा अच्छे से, तमीज़ से थोड़ा। लैंग्वेज एंड पेपर टू भी आपका होगा तीन घंटे का, और यह जाएगा आपके मेरिट के लिए। यहाँ से मेरिट शुरू होता है, जो कि पाँच पेपर मेरिट के लिए होंगे और तीन घंटे का समय होगा। यहाँ पे टाइप आप देख सकते हैं, आपका मेंस के लिए जाएगा। इन सभी चीज़ों को पढ़ना है आपको, लैंग्वेज एंड लिटरेचर यानी कि साहित्य और भाषा, ठीक। और इसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप अच्छे से लिख लीजिएगा, कॉपी में नोट कर लीजिए। हिंदी लैंग्वेज, संथाली लैंग्वेज, पांचाली, खोरठा, ठीक है ना, इन सभी के बारे में आपको पढ़ना है। झारखंड का है यह पेपर टू, झारखंड के रिलेटेड है। पेपर थ्री में देखिए, पेपर टू दो, सॉरी पेपर थ्री में पेपर टू हो गया। पहले पहले तो बात करते हैं पेपर वन पासिंग मार्क्स हो गया हिंदी इंग्लिश, ठीक। पेपर टू में आपको 150 मार्क्स का रहेगा, तीन घंटे के समय रहेंगे। और पेपर थ्री में आपका रहेगा क्या, सोशल साइंस जो रहेगा आपका, उसके बाद हैविंग टू सेक्शन हिस्ट्री रहेगा आपका, ज्योग्राफी रहेगा, ईच ऑफ क्वालिफाइंग वे, यह 200 मार्क्स का होगा, तीन घंटे का समय होगा, सभी तीन घंटे का समय देंगे। पेपर फोर में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि भारतीय संविधान रहेगा, पॉलिटी रहेगा, पब्लिक रहेगा, एडमिनिस्ट्रेशन रहेगा, यानी कि भारतीय हम बोले तो पूरा का पूरा भारतीय राजनीति के बारे रहेगा पेपर फोर। पेपर टू रहेगा आपका भारतीय इतिहास के बारे में, और वो एकदम मोटा मोटा बात करें तो पेपर थ्री भारतीय इतिहास, पेपर टू रहेगा झारखंड का इतिहास, ठीक है, पूरा का पूरा झारखंड, पेपर थ्री भारतीय इतिहास, पेपर फोर भारतीय राजनीतिक, पेपर फाइव रहेगा भारतीय राज्य व्यवस्था, और पेपर सिक्स रहेगा जनरल साइंस से, जो साइंस एनवायरनमेंट टेक्नोलॉजी है, इन सभी चीज़ों से। सभी के लिए तीन तीन घंटे का समय मिलेगा। दो सौ दो सौ मार्क्स करके होंगे पेपर थ्री दो सौ मार्क्स, पेपर फोर दो सौ मार्क्स, पेपर फाइव दो सौ मार्क्स, पेपर सिक्स दो सौ मार्क्स, लेकिन पेपर जो आपका टू रहेगा वह रहेगा डेढ़ सौ मार्क्स का, ठीक। इन सभी को मिला देते हैं तो हमारा हो जाता है कुल 950 मार्क्स। मेंस आपका होगा 950 मार्क्स का, पेपर वन छोड़ के, पेपर वन पासिंग होगा उसे छोड़ के पाँच पेपर जो बचे दो से लेकर के पूरा सिक्स तक, ये होंगे 950 मार्क्स के, ठीक। इधर डेढ़ सौ और इधर 800, यानी हो गया 950। उसके बाद जब ये चीज़ आप पास कर लेंगे, बत्तीस परसेंट अभी मैंने बताया ना कि किस कैटेगरी को कितना लाना होगा, मेंस में अगर आप उतना ला लेते हैं तब आपको बैठने दिया जाएगा। और मेंस में बैठने के बाद जो पासिंग होंगे वह कितना होगा, जितनी वैकेंसी उसका अढ़ाई गुना इंटरव्यू के लिए जाएँगे, कितने गुना, अढ़ाई गुना इंटरव्यू देंगे, ठीक। और इंटरव्यू होगा 100 मार्क्स का, यानी कि साक्षात्कार, आपके बोलने का तमीज, आपके अंदर क्या गुण है, क्यों बनना चाहते हैं, इन सब चीज़ों का विवरण होगा। कुल मिलाकर 1050 मार्क्स के होंगे। अब 1050 मार्क्स के बाद वहाँ पे आपको जो होगा फाइनल मेरिट लगाई जाएगी। अब देखिए यहाँ पे क्या बात है, वो सब हम जान लेते हैं। साक्षात्कार फाइनल चीज़ यहीं पे है।
इतना दूर अगर आप पहुंच गए हैं तो सोच लीजिए कि आपकी नौकरी बस सामने है। साक्षात्कार, मुख्य परीक्षा में सफल अभ्यर्थी के लिए एक सौ अंकों का साक्षात्कार होगा, यानी कि एक सौ अंकों का इंटरव्यू होगा। झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा परीक्षा नियमावली 2021 एपिडेक्स नियम थ्री के आलोक में सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा साक्षात्कार हेतु न्यूनतम अर्हता की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया। देखिए यहाँ पे आप कितना मार्क्स लाएंगे वो कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक। आपका जितना भी मार्क्स आएगा वो फाइनल मेरिट के लिए जाएगा। जब आप मेरिट में आपका नाम आ जाता है तब आपके घर बाय पोस्ट आएगा, क्या आएगा मालूम ही है, ज्वाइनिंग लेटर। ज्वाइनिंग लेटर पा के आप एक बार चारों ओर घूम लीजिएगा, ठीक ना, पूरा डांस कीजिएगा, सोच लीजिए आपकी नौकरी लग गई और झारखंड राज्य की सेवा में लग जाइएगा। तो चलिए हम वीडियो को यहीं पे अब क्लोज करते हैं, बंद करते हैं, ठीक ना, एंड करते हैं। तो I hope कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा और मैं उम्मीद करता हूं कि जहां तक मेरा ख्याल है मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से समझाया। कहीं पे दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं उस चीज़ को भी बताने की कोशिश करूंगा। और मुझ में कोई कमी दिखी हो तो आप हमें वो भी बोलिएगा, हम अपनी कमी को भी सुधारेंगे, ठीक ना, क्योंकि कमियों को भी है सुधारना। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। दोस्तों को शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे दोस्त, पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।